नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूं। तो Story 9 months की, जी हाँ दोस्तों, जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि हम लोग तो बात करेंगे और बहुत सारी बातें करेंगे Story 9 months की। मैं आपको ये चीज़ मिस नहीं करने दूंगी कि रोज़ आपकी बात स्टोरी को लेके ना हो। तो चलिए आज मैं एक बहुत ही बढ़िया वाला twist आपको बताने वाली हूं जो आगे की एपिसोड में आएगा, जिसको देख के मजा भी आएगा मगर दिल भी थोड़ा दुखेगा। तो क्या होगा वो twist Sarangdhar और आलिया के जीवन में, बच्चों के जीवन में, तो बात करते हैं इसके बारे में। मगर पहले आपसे गुजारिश है, जिन्होंने चैनल को subscribe नहीं किया है कृपया कर लीजिए। साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। Thank you so much. तो मैं आपसे हमेशा बनी रहती हूँ क्योंकि मेरी ये बहुत ही प्यारी आदत है, मैं प्यारी ही कहूँगी कि मुझे जिस शो से प्यार हो जाता है तो उसको फिर मैं छोड़ती नहीं हूँ जब तक वो शो ख़त्म ना हो जाए। तो ऐसा ही कुछ स्टोरी के साथ प्यार हो गया, इसलिए उसके ऊपर मैं बहुत सारी बातें करती हूँ और ढूंढती रहती हूँ कि कौन सी चीज़ कहाँ पे होने वाली है और क्या आने वाला है आगे। तो आने वाले आगे टाइम पे क्या होने वाला है Sarangdhar और आलिया की लाइफ में, तो जैसे कि स्टोरी हमने देखी है कि कहाँ पे जाके रुकी है, वहां पे जाके रुकी है जब ये पता चला है कि आलिया के पापा ने धोखे से एक को बेटी दे दी, एक को बेटा दे दिया और दोनों की नजरों में, Sarangdhar की नजरों में बेटा नहीं है और आलिया की नजरों में बेटी नहीं है। यानी कि आलिया ने एक ही बच्चे को जन्म दिया है और एक बच्चा जो था डेड पैदा हुआ है और वो आलिया की नजर में अग्गू है जो है और बेटी नहीं है, और Sarangdhar की नजर में सयूरी है और अगस्त्य नहीं है। तो दोस्तों ये चक्कर दोनों की लाइफ में चल रहा है, अभी तक वो अनभिज्ञ है कि एक्चुअली हुआ क्या था। पर दोस्तों ये रिवील होगा और बहुत जल्दी होगा और ऐसे होगा कि कहानी और ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगी, क्योंकि जब तक हीरो हीरोइन की लाइफ में यानी कि प्रोटैगनिस्ट की लाइफ में डिफिकल्टीज नहीं आती हैं और फिर इन डिफिकल्टीज को वो लोग विन नहीं करते हैं, तब तक स्टोरी का मज़ा नहीं आता है। तो इन दोनों के बीच में होने वाली है दोस्तों लीगल फाइट। जी हाँ, जब Sarangdhar को पता चलेगा कि उसका बेटा है जिसको लेके वो बहुत सारे सपने देख चुका था कि अपने बेटे के लिए वो ये करेगा, कॉमिक्स लिखेगा, ऐसा करेगा, वैसा करेगा, और दूसरी तरफ आलिया, उसकी बेटी अब नहीं रही। तो आलिया अपनी बेटी को बहुत चाहती है और उसके दिल में ये सुई की तरह चुभता है कि उसने अपनी बेटी को खो दिया। तो दोस्तों जब ये सच सामने आएगा, दोनों ही लीगल फाइट करेंगे अपने अपने बच्चे के लिए, उनकी कस्टडी के लिए। जी हाँ दोस्तों, ये दिखेगा आपको आने वाले एपिसोड्स में। और इसमें दोनों ही एक दूसरे को दिखाएंगे कि ये काबिल नहीं है बच्चों को पालने के लिए। आलिया के अपने पॉइंट्स होंगे, Sarangdhar के अपने पॉइंट्स होंगे, यहाँ पे बहुत सारी चीजें बाहर आएंगी और इसके साथ-साथ ये भी पता चलेगा कि आखिर क्या हुआ था इन दोनों के बीच में, और जो हुआ था उसको और ज्यादा बढ़ावा मिल जाएगा जब दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट कोर्ट में खड़े होंगे, लीगल फाइट करते हुए दिखाई देंगे बच्चों को लेके। अब इस पूरे सीन में बच्चों का क्या होगा, जब बच्चों को ये पता चलेगा कि हम दोनों तो दरअसल असल में भाई बहन हैं। जो वो पहले आपने देखा था ना स्कूल में, अगस्त्य कहता है कि मैं तुम्हारा भाई हूं, तो वो कहती है नहीं तुम मेरे दोस्त बनो। तो अब अगस्त्य को और सायुरी को जब पता चलेगा कि रियल में वो भाई बहन है तो उनकी लाइफ का क्या टर्नओवर होगा, कैसे होगा, तो ये सारी चीजें हमें दिखेंगी आने वाले एपिसोड्स में, जो बहुत जल्दी शुरू होगा। आप लोग होपफुल रहिए, मैं भी होपफुल हूं, और ये सारे twist एंड टर्न्स के साथ हमारी स्टोरी, story 9 months की आगे बढ़ेगी। तो यही था मेरा कहना इस वीडियो में। कैसा लगा आपको ये वीडियो जरूर comment करके बताइएगा। देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.